Hi guys welcome back to chemical videos channel. आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसीलिए वीडियो को अंत तक देखने के बाद अपने फैमिली मेम्बर को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। गाइस नॉर्मली हम अपने घर में तीन टाइप के पानी का यूज़ करते हैं। एक जिससे हम लोग घर का सारा काम करते हैं, दूसरा पानी जिसको हम लोग पीने के लिए यूज़ करते हैं या खाना बनाने के लिए यूज़ करते हैं, तीसरा कभी कभार हम लोग मार्केट से पानी मंगा लेते हैं क्योंकि हमारा आरओ का प्रॉब्लम होता है या बहुत सारे लोग मार्केट का पानी पीते भी है। और आज आप लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं कि हम लोग जो पानी को पीते हैं उसका टीडीएस क्या होता है और साथ ही साथ आप लोग जानने वाले कि कितना तक का टीडीएस वाला पानी आपको पीना चाहिए, एबव या बिलो टीडीएस का पानी क्यों नहीं पीना चाहिए, इस वीडियो में आप वो भी जानने वाले। यहाँ पे मैंने तीन पानी ले लिया है, एक है टैप का पानी जो मीठा पानी है, दूसरा है खरीदा हुआ पानी और तीसरा है आरओ का पानी। तो चलिए करते हैं कौन सा पानी का टीडीएस क्या है, चलिए इसका टेस्ट करते हैं। ये टैप का पानी है तो देखते हैं इसका टीडीएस क्या है। पानी का टीडीएस को चेक करने के लिए आपको TDS meter को ऑन करके इसको खोल के इसके अंदर थोड़ा पानी डाल के बस आपको कर छोड़ देना है, तुरंत आपको दिख जाएगा कि इसका टीडीएस कितना है। ये पानी का टीडीएस है 353। इतना टीडीएस वाला पानी आपको कंजर्व नहीं करना चाहिए। तो चलिए आप चेक करते हैं कि हमारे घर में जो आरओ है उसका टीडीएस कितना है। देखते हैं, इसको यूज़ करना बहुत सिंपल है, बस आपको ऑन करना है, खोलना है, पानी डालना है, तुरंत आपको ये टीडीएस दिख जाएगा। इसका टीडीएस है 134, मतलब पीने का लायक है। एज पर WHO team आपको पीने का पानी का पीपीएम जो है 50 का नीचे नहीं होना चाहिए। इससे आपके शरीर में बहुत सारा बीमारी हो सकता है। इनिशियल लेवल में लूज मोशन, हाथ पाँव में दर्द, इवन आपका किडनी तक का डैमेज हो सकता है, हार्ट डिजीज भी हो सकता है। देखिए ये खरीदा हुआ पानी का टीडीएस है 194। ये भी पीने का लायक है क्योंकि आप 550 ppm to 300 ppm का पानी आप पी सकते हैं, जो कि आपका टीडीएस एक्सीलेंट माना जाता है। 300 टू 600 का ppm का पानी आपका गुड रहता है, लेकिन कोशिश करिए 50 टू 300 तक का ही ठीक रहता है। बेस्ट है मेरा आरओ का पानी। स्टेट टू स्टेट आपका पानी का टीडीएस लेवल वेरी कर सकता है, इसीलिए आप भी अपने घर का पानी का टीडीएस एक बार जरूर चेक कर लीजिएगा। और ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करना मत भूलिएगा और वीडियो को शेयर करना भी मत भूलिएगा, क्योंकि सही पानी ही हमारा सेहत को सही बनाता है। Thank you so much guys video को अंत तक देखने के लिए।